और दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका हमारे चैनल EXAM SABHA में। और आज हम डिस्कस करेंगे one of the most important question जो कि जो कि साइंस एंड टेक में आपसे कई बार एग्जामिनेशन में पूछता है। वो है आपका list of nuclear power plants in India. तो सबसे पहले हम ब्रीफ करेंगे कि nuclear power plant plant in India जो है उसकी सिचुएशन आज के डेट में इंडिया में क्या है और इसका कुछ फ्यूचर स्कोप क्या हो सकता है। क्या हमें coal based thermal power plant जो कि आज के डेट में इंडिया में सबसे अधिक पावर सप्लाई करने के लिए जिम्मेदार है, क्या उसकी जगह न्यूक्लियर पावर प्लांट ले सकता है क्या? तो ऐसे कुछ प्रश्नों का जवाब देंगे इस वीडियो में। So nuclear power is the fifth largest source of electricity in India. Bharat में अगर विद्युत सप्लाई की बात करें तो पाँचवें नंबर पे आती है न्यूक्लियर पावर सप्लाई। तो आखिर चार चार ऐसे बड़े सोर्सेस कौन से हैं जिससे कि इंडिया अपनी इलेक्ट्रिसिटी जरूरतों को पूरा करता है? तो इसमें से हैं, जैसे पहला आपका थर्मल है, दूसरा आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिक है और इसी तरह से आपका रिन्यूएबल सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। अब देखिए थर्मल क्या होता है, थर्मल बेस्ड पावर सप्लाई। इसमें क्या होता है कि कोयला या फिर कोई गैसेस हो गई, डीजल और पेट्रोल हो गया, तो उससे हम क्या करते हैं, टरबाइन चलाते हैं। टरबाइन चला करके हम क्या करते हैं, इसको मैं डिटेल में बना सकता हूँ, अगर आपको इंटरेस्ट आएगा तो बताइएगा, मैं इसको अलग से बता दूंगा। तो टरबाइन चलाते हैं, ठीक है। तो अब जैसे बॉयलर से पानी को आपने गर्म किया कोयले की मदद से, तो कोयले की मदद से पानी को गर्म किया, पानी स्टीम में बदला, स्टीम से टरबाइन चला, आपका जो स्टीम हॉट स्टीम टरबाइन होता है, तो टरबाइन जो होता है हाई प्रेशर टरबाइन और इंटरमीडिएट प्रेशर टरबाइन, तो उन टरबाइन के चलने की वजह से प्रोपेलर से जो एनर्जी जनरेट होती है उसको हम जनरेटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं, फिर इसको ग्रिड में अलग अलग ग्रिड में भेज दिया जाता है जरूरतों के हिसाब से। तो ये होता है पूरा पूरा तरीका जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी को हम क्या करते हैं, सप्लाई कराते हैं, ठीक है। इस पर मैंने एक और वीडियो बनाया है कि इंडियन इंडिया के पावर सोर्सेज और सप्लाई जो है उसकी सिचुएशन क्या है। अगर आप देखोगे तो EXAM SABHA पे एक अलग से वीडियो मिल जाएगा। दूसरी आपकी हाइड्रो इलेक्ट्रिक हो गई, तो आपने बड़े बड़े डैम के बारे में सुना होगा, जिससे क्या किया जाता है कि डैम को बना करके टरबाइन पे पानी गिराया जाता है। उसके बाद क्या किया जाता है कि टरबाइन चलता है, तो सेम वही प्रोसेस होता है, जनरेटर के थ्रू हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करते हैं। अब जैसे रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी क्या है, जैसे कि पवन चक्की आपने काफ़ी देखी होगी, ठीक है। तो हिली एरियाज में क्या होता है कि राजस्थान के जैसे हो गया वहाँ पे, तो जब हवाएं चलती हैं तो आपका पवन चक्की के जो पंखे होते हैं वो घूमते हैं, तो उन पंखों के घूमने से क्या होता है कि हम उसको अटैच कर देते हैं डायरेक्ट किससे, जनरेटर से। तो छोटे छोटे जनरेटर लगाते हैं जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी घूमती है, इलेक्ट्रिसिटी बनती है और वहाँ पे क्या होता है, पावर सप्लाई हो जाता है। अगला चौथा नंबर आपका जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी का है। दूसरा रिसोर्स है सोलर एनर्जी। आज की डेट में इंडिया जो है वो आपका सोलर एनर्जी की तरफ लगातार कदम बढ़ा रहा है। अभी हाल ही में मैंने एक वीडियो बनाया है, उसको आप जाके देख सकते हो हमारे चैनल पे, कि कैसे रीवा में एशिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट स्टार्ट किया अभी हाल ही में। प्रोजेक्ट 2016 से चल रहा है, लेकिन 2020 में अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उसको ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू उसको स्टार्ट किया है। तो वो इंडिया का लगभग सबसे बड़ा, या इंडिया ही नहीं एशिया का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट है। तो इस तरह से इंडिया जोर दे रहा है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज पे, ठीक है। अब थोड़ा सा nuclear energy की बात करें तो ये चार सोर्स के बाद आपका nuclear energy आता है और भविष्य में इसकी संभावना भी काफ़ी तगड़ी है कि न्यूक्लियर एनर्जी रिसोर्सेज काफ़ी डेवलप्ड कंट्री क्या करती हैं, वो nuclear energy से ही अपनी पावर की जरूरतों को पूरा करती हैं। सो आज के डेट में इंडिया में 22 न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स हैं सात अलग अलग प्रदेशों में, ठीक है। और इनकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी कितनी है, 6780 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी।
ठीक है। तो मेगावाट में इलेक्ट्रिसिटी को मेजर, इलेक्ट्रिसिटी के पावर को मेजर करते हैं। अब इसमें से जो 18 रिएक्टर है, मैंने कितने रिएक्टर की बात की, मैंने 22 न्यूक्लियर रिएक्टर की बात की जो कि आपका फंक्शनिंग है। 18 न्यूक्लियर रिएक्टर जो है वो आपका प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर है, पी एच डब्ल्यू आर। यहाँ पे समझिएगा हैवी वाटर क्या होता है, ड्यूटीरियम ऑक्साइड, जैसे डी टू ओ होता है, हाइड्रोजन डाई, हाइड्रो, हाइड्रोजन डाइऑक्साइड क्या होता है, एच टू ओ क्या होता है, एच टू ओ क्या होता है, पानी होता है, सिंपल पानी होता है। लेकिन डी टू ओ क्या होता है, ड्यूटीरियम ऑक्साइड जो होता है वो आपका होता है भारी जल या हैवी वाटर। तो उसको प्रेशराइज करके जब रिएक्टर में यूज़ करते हैं, वहाँ से एनर्जी जनरेट करते हैं, पावर जनरेट करते हैं, तो उस पर्टिकुलर प्लांट को, उस पर्टिकुलर रिएक्टर को प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर कहते हैं। और इसी के साथ साथ 4 लाइट वाटर रिएक्टर भी हमारे यहाँ देखने को मिलता है इंडिया के अंतर्गत। Nuclear, nuclear power corporation of India limited, जिसको एन पी सी I L के नाम से जानते हैं, ठीक है, तो बेस्ड इन मुंबई, इसको ये मुंबई में बेस्ड है। Is a government owned corporation of India, ये आपका सरकारी कंपनी है, सरकार के अंतर्गत आती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंतर्गत आती है, और इससे न्यूक्लियर पावर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने का जिम्मा सौंपा गया है। NPCIL is administered by the department of atomic energy government of India. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार के जो परमाणु ऊर्जा डिपार्टमेंट है, ठीक है, परमाणु ऊर्जा विभाग है, उसके अंतर्गत इसको प्रशासन किया जाता है, एडमिनिस्टर किया जाता है एनपीसीआईएल को, और उसी के थ्रू आपके अलग-अलग योजनाएं बनाई जाती हैं, कैसे इंडिया में इसको और बढ़ाया जा सकता है, उसकी योजनाएं बनती हैं। तो आज के डेट में कुछ ऐसे लिस्ट प्रोवाइड करूंगा मैं जिसमें कि, अ, पहले से ही स्टेबल न्यूक्लियर प्लांट्स की चर्चा होगी और उनकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी के बारे में भी मैं चर्चा करूंगा। इसके साथ साथ जो आपका भविष्य में प्रोजेक्टेड है, जो होना है फ्यूचर, फ्यूचर में, उसको भी मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो उन वीडियोस की तरफ चलते हैं। तो nuclear power plant in India में जो प्लांट है फ्यूचर, ठीक है, तो उन न्यूक्लियर पावर स्टेशन की बात करते हैं। तो तारापुर हो गया, लोकेशन है महाराष्ट्र, मद्रास में तमिलनाडु में आपका 1200 मेगावाट का कैपेसिटी का है, कैगा कर्नाटका में है, चुटका मध्य प्रदेश में, गोरखपुर जो कि, अ, हरियाणा में, ठीक है, इसी तरीके से भीमपुर मध्य प्रदेश में, अ, हरिपुर वेस्ट बंगाल में, मिथी वृद्धि तो विरादी, तो ये आपका गुजरात में 6000 मेगावाट की। अभी तो मैंने पूरा बताया कि 6000 की कैपेसिटी ही है और कोशिश की जा रही है कि इसको काफ़ी बड़े लेवल पर ले जाने की, तो ये सारे प्रोजेक्टेड हैं। इसी तरीके से कोवाडा जो कि आंध्र प्रदेश के अंतर्गत देखने को मिलता है, तो छाछठ सौ मेगावाट की कैपेसिटी रखने वाला है। और जैतापुर महाराष्ट्र में निन्यानवे सौ मेगावाट की कैपेसिटी रखेगा। इसी तरीके से जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, कुछ में काम तो चल भी रहा होगा ना, तो कलपक्कम मद्रास में जो कि लोकेशन तमिलनाडु के अंतर्गत आती है, तो वहाँ भविनी ऑपरेटर है और वहाँ कैपेसिटी है 500 मेगावाट की, वहाँ पे अंडर कंस्ट्रक्शन है, चल रहा है। राजस्थान में यूनिट सेवन एट राजस्थान के अंतर्गत एनपीसीआईएल बना रही है, तो 1400 मेगावाट की कैपेसिटी के ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, ठीक है। और इसी तरीके से kakrapaar यूनिट थ्री एंड फोर, इसका मतलब वन टू चालू है, क्योंकि अभी कुछ तो हमारे यहाँ न्यूक्लियर प्रोडक्शन हो रहा है ना, तो गुजरात के अंतर्गत देखने को मिलता है, एनपीसीआईएल ही बना रही है, ठीक है, इसको प्रोजेक्ट को कर रही है, और कैपेसिटी 1400 की ही है। इसी तरीके से कुडानकुलम यूनिट थ्री एंड फोर जो है तमिलनाडु के अंतर्गत देखने को मिलता है, वो भी आपका एनपीसीआईएल 2000 मेगावाट की कैपेसिटी का अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ठीक है। और कुडानकुलम का वन और टू पहले से ही चालू है। तो ये मैंने डिटेल टू द पॉइंट बात किया कि कैसे न्यूक्लियर पावर धीरे धीरे इंडिया में जगह पकड़ रहा है, वो कहीं ना कहीं रिन्यूएबल एनर्जी के साथ आगे बढ़ सकता है, क्योंकि कोल बेस्ड जो थर्मल पावर प्लांट्स हैं, जैसे कि एनटीपीसी बड़ी संस्थाएं हैं, उनके वो जो पावर प्रोडक्शन करते हैं उसमें आपका जो बाई प्रोडक्ट निकलता है, जो वेस्ट निकलता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। तो भारत सरकार की कोशिश है कि उसको कम से कम किया जाए। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। अगर आपको और डिटेल में जाना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।